ग्विपाइब guest Whoo डिए अभी तक सीएफ़ आप रहेते हो ऐस क्रेशल फीलड च्यरी में हम लोगोंग ऐंप्टर USDA acer के कैसे साथ एक कौण आप एनर्जी कि एनर्जी बढ़ती है और जिसकी बढ़ती है वो pour S yeah I mean Nth shell K N minus 1D Nth Cell K energy comparable होता हो that's why that orbital is used for hybridization as well as what bonding को एगे परोड़ी सारे खेल आपको पता होगा कौका कौन से केस में कब कब वो सारी बाते मैंने आपको ट contrary रोगा और आगर जो क्या होता है बनाता है अगर बन सकता है लो इसम नाइप की पॉसंबिल्टी होगी तो कोआरिक नमर फोर की साथ क्या होता है कोडिधिन फिर्ए hierarchy फोर में ये ऐग आपने स्वेल लिया है घ्रिश यही खेंग अ हम लोग आगे अगे बढ़ेंगे। एक छोटा सा पॉइंट है अपना इस्पेक्ट्रो कैमिकल सीरीज वो कैसे बनता है उसको जड़ा समझते हैं इस्पेक्ट्रो कैमिकल सीरीज स्पेक्ट्रो कैमिकल सीरीज बेटा वो लीगेंड्स की एक सीरीज है जिससे हम पता लगाएंगे किस लिगेंड की डोनेटिंग टेंडेंसी सबसे ज़्यादा है तो इसको कैसे निकाला गया होगा सो जो साइंटिस्टों ने कैसे निकाला होगा साइंटिस्टों ने क्या किया होगा देखो उन्होंने क्या किया होगा एक मेटल लिया होगा और उस मेटल में एक लीगेंड लिया होगा लीगेंड के नमर लिया होंगे और उस पर कुछ चार् गया मेटल को फिक्स किया गया इसको फिक्स किया गया है थानि सब चीज सीर सोगा व सिक्स कर दिया औरो जो कउम्प्लिक्स लेकिन के आपने कर दिया और एक चीज़ कर दिया और अगर आपने सारे चीज़े इंडेक्स कर दी ना इस ऐस चेज कर सकते हैं वह यह क्या कर सकते हैं वह वह बार-बार क्या चैंज करेंगे प्रिंग लिगेंड के change करने से हर एक ligand approach करें का coordination number fix है मान लो coordination number six ले लिया आपने तो हर बाद spreading कैसी होगी spreading कैसी होगी octidal field of ligand में होगी easy or t2g बनेगा easy or t2g बनेगा अब आपने क्या कि अलग-अलग ligand लेके वो जो delta o की value निकाली crystal field splitting energy की value निकाली अब खुश्होचो जो सब्से जесп ağday splitting कर आएं जिसके व्योम सब्सेजा होगी वह सब कुछ फिक्स करते हुए बार बार अगा आप एक एक लिगेंड को लाएंगे तो जो ज्यादा इस्प्रेटिंग कराएगा वह अच्छा लिगेंड होगा वह स्ट्रॉंग फील्ड लिगेंड होगा और राइट क्या मेरी बात आप समझे पार हैं उसे सेरीज को वोला सप्ट्रोकैमिकल सीज़ चालाकि हमारे पास वह ऐसा अपसल्यूट सीरीज नहीं है आप नहीं कह सकते है कि यह प्रॉल्लम यह है है यहाँ पर क्या है कि कई बार किया होता है ना मैटल्ट का पिईवियर अलग अलग लिगेंश के लिए ने अलग अलग होता है किसी एक मैटल के लिए आपने सारी चाहर करके निकाल दीं तो सॉघनकर आएEr है ञारा जो एक कोई दिक्कत नहीं है more or less जो अपने लेवल पे है कि पढ़ेंगी हम माने के चलमें कुछ कमियों के साथ एक स्पेक्ट्र गेमिकल सीरीज स्पाइंडली हमारे पास है जिसको हम लोग पढ़ते हैं हो स्पेक्ट्र केमिकल सेरीज क्या है तो यह है कि इसमें आता है Amonia अइमोनिया पिरीदी expose todayah फ्रिदीनटाइती कि एंद सकें माइस पिरीदीच में फैस्ग्या एन अ्मोनिया पिरीदीन शे कहती हें horsesizes इन चू च्योम धेंट सीनटू मैन इनकी कि … मॉ जलए अच Sm कि यह एक यानि कि इस तरह से हो इस तरह से हैं और इससे भी याद आते हैं अलकीन डेरिवेटिव्स अलकीन डेरिवेटिव कुछ याद आ रहा आपको यह पाई डोनेटिंग लिगेंड जो बैक बांडिंग करते थे सी यो जो पलट के बैक बांडिंग करता था कुछ आएज यह यह वाले लीगेंज सबसे स्ट्रॉंग फील्ड लिगेंड है आपको यहाद है कि मैंने कहा था कि यूजवली कारबन और नाइट्रोजन जो डोनर ह गया कि कार्वन डोनर SJ कारवन डोनर वाले ना इसके बाद पहले कि आएगा इसके बूर्ट कभिन फील्ड लिगेंड है स्टो अजयएगा और ही मैं आ जाएगा ऑक्फीजन आढ़ने लाए निरुंग आ और एक और आजाएगा आपका क्या इडिटी ऑग्जी लेटो सी टू ओफॉर पर दू माइनस जिसको बहुत सकते हैं पो एक्स पे टू माइनस उसके आजाएंगे आपके हैलोजेंस हैलोजेंस आजाएंगे आई बी आर सी एल एफ माइनस यह सारे आजाएंगे यह एक स्पेक्ट्र केमिकल सीरीज बनके त्याएंगे बहुत मुस्किल नहीं है याद करना अप जान से पहले हैलोजेंस है फिर ऑक्सियन है फिर नाइट्रोजन है एंड फिर कार्बन एक एक लंसम लंसम आप आप आइड तर दिज्टरोजन यहां तक चोर यहां से यहां तक तो नहीं लेकिन कम से कम जी हो यह तो इतना déjà गोणा चाहिएब कि सब्ने अ deficit कर लेता हो उधारredit और लिएगेंट्स हैं। और यह च्छींटल लिइडले क्टंग टुछ और यह चैडले बाइट इन-चीस मिले लिएटियन है। छीन, आपको लिएपयले कशंतолет और। कुछ डीधिरीकंटलर लिएटी से Character पेघ्र लिएटत का डाहिसे हैं। और। लिए ने तो तो चुछ यह जुद्ध लिए जो तो यह करते हैं यह जब आती है तो रिंग फॉर्मेशन करते हैं मैंने पैप्ट मैंने बोगा तक इप्टी मैं मैं प्रोसाइक्ल एक फेक्ट अ कि यह साइकिल बनती है स्थाक्ट बने से क्या ओदर कॉम्पैक्टनेस आती है इनार्गेनिंग कंपाउंड और मूर स्टेबल विन यार कॉम्पैक्ट एंड सिमेट्रिक तो इस रिलीज होती है उसके वैसे इसके वैसे सिस्टम बिकम्स मौर और मौर स्टेबल प्लीज नोट करिए इसको तो पहला सवाल अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे कि यह इस पेट्रकेमिकल सीरीज और इसके बेसिस पर लोग आगे बढ़ने वाले हैं या नि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो जो VCFSE को एफेक्ट कर सकते है अब जीए में जो कोशन आते हैं वो इसी टॉपिक से आते हैं कुछ कोशन यहां से लिए आते हैं क्या फैक्टर्स अवेक्टिंग लिए बैलिट आप सीए फैसे इडिन डाल दीजे वैक्टर्स अफैक्टिंग दी वैल्यूज आप क्रिस्टल फील्ड इनर्जी क्या करेंगे एफेक्ट करेंगे क्रिस्टल फील इनर्जी को अफेक्ट कर सकते हैं पहरे मैं आपसे मुद्ध से बात कहले तो काज़ेंसे ज़रा सोचिए खुछ सोचिए हिए महीं आपने लिगेंट लिए रही है इस उनना मेरी काहते है आपने लिगेंट कर दिया बदो कर दिया कौरिदेशन कर दिया दुटियर सबस्च कर दिया अम मेटल भी सिक्स कर दिये मेटल पर 4 आपज चेंज करते हो रहे हो ना-a नमर से मैं बट च्रगा रहा है और bank पर चारज अलग अलगारा है कि आ क्या होगा स्प्लिटिंग कभ जादा होगी कभ पश्चाइब होगा जब मेटल पर चाउड होगा कभी चांग कि चूर्ज मेंट चार्ड करेगाrü बदेर्डा इन्हीं करता है रिखेंड को है कैसे जीतना बैंक्ट करए से पॉजिटू जाज होगा उतना ज़्यादा उसको अपनी तरफ अपरोच करेगा प्रोच करेगा इस प्रिटिंग उतनी जादा होगी तो अगर जो मैटल पे चार्ड जादा होगा जैनी सब कुछ विक्स करके बस आप ऑक्सिरेशन नमबर चेंज करें मेटल पे तो ऑक्सिर स्टेक्स लागए फिक्स कर दिया कोडिनेशन नबर फिक्स कर दिया कोडिनेशन फिक्स कर दिया किसका crystal field splitting ज़्यादा होगी यह देखेंगा भी मैंने spectrochemical series जो पढ़ा है उससे जिसकी spectrochemical series में जो strong क्या होगा फीड लिगेंड होगा वो splitting ज़्यादा कराएगा यह ना वो splitting ज़्यादा कराएगा उसके CFSE के value ज़्यादा होगी उसकी stability भी क्या होगी बोलो ज़्यादा होगी आया ना अब ज़रा समझना अब एक तीज़ा केज लेते हैं आपने कहा किया लिगेंड फिक्स किया लिगेंड फिक्स किया मेटल पे oxygen state fix कर दी बट मेटल चेंज कर रहे हैं आप बार बार मेटल चेंज कर रहे हैं आपने कहा किया लिप्लातीनम ले लिए पैलेडियूं ले लिए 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 निकिल प्लातीनम पैलेडियूं दी ब्लॉक के मेटल पे चार्ज फिक्स है अब मेंटल अलग अलग है अब यहां पे क्या दिखेंगे आग कंवेंड आरा है750 márow खुल मेंटल चाड़ होता है वो इसको बिला रहा है यह दोनुंग पिक्से चाल सुर्प्क्रउज यह्षिकस है लिए तो CCS अभीट कोई ऐसा यह अशे शेकेल है कि कि इस प्रेटिंग या कम होगी कहां जादा होगी कहां कम होगी कि यह यह जैस यह इस एक्सक्राइग नहीं प्यूर्ट आपको पता है डी ब्लॉक्व में टॉप वाट आप आने से पहले पहली जब फ्र्स ट्रांजशाश्यों सिरीज के बाद करते हैं तो दो बार डिया पक्रूइभा आगया होथा पहली बार सिरी बार चुका और एक कि इलेट्रॉन नुक्लियस का जो फोर्स होता है उसको कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो यह सीधे आउटर इलेट्रॉन प्राइप और इसको खीच के पास लाता है एए इफेक्टिव रिए चार्ज बहुत ज्यादा होता है निक्लियस का टॉप टूबाटम जब आते है तो बने ही से मैं लेकिन एक फैक्टर है जो सेम नहीं है और इसमें क्या हो जाएगी बोले हार ज्यादा हो जाएगा आपके दिमाग में धीरे-धीरे बाते सेट हो रही है जो मैं बोल रहा हूं है ना ये करके चर्च 200 पहला मैं बात करोंग नीचर आफ रिकेंड पर पहली बात कर लेते हो नेशर ऑफ भगेंड पर hmm nature of crap नेचर फिर्ड कैसे मैं gonna करेगा कि जब नेचर आफ नीउट की बात करेंगेतो बता है तो अब खुद सोचो क्या क्या स्विक्न होगा है क्या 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 से град remain बोलो कि मैं थे उटर्ष में हुए प्रेंग से स्टेज में सुआइफ होगी ऐर वियद्ध क्यों यह वे शुक्स्व में सुझे फिक्स है आप सिर्फ क्या चेंज कर रहे हैं कि आप सिर्फ क्या तब है निए लोगेंड फिरस्यल्लिखन मे इस को जीएगा सिर डिफेरेंड नेचर आप लीगेंड यानि उनी लिगेंड को लिए डिफरेंट डिफरेंट है हर बार आपने डिफेंट लिए तो एक बार मैंने क्वेशन लिया एफ़ी सीएन कोल सिक्स पर थ्री माइनस एक बार अपने लिए लेक्वेटा एफ़ी एन वी अटू छो इस पर थ्री माइनस और एक बार अपने लिए एफी अमोनिया एनेस थ्री होल सिक्स पे थ्री प्लस चल्दा चेक करो थो चल्दा चेक करो तो खुद से कहां नहीं बताएए खुद सोचिए क्षज सोचिए इस्टोरी प्लस तरी इसका उक्सरेशन नमर की आका प्लस तरी तो चुल्टेशन नमर क्या सब सब दाखिए चॉल्टेश विक्स है है अब आपको स्पेक्ट्र केमिकल सेड़ीज याद होगी याद होगा इसमें स्प्लेटिंग यादा होगी जो वीक फिडिंग उन्हों उसमें स्प्लेटिंग कम होगी तो जारा बताओ डेल्टा किस पर डिपेंड करेगा बताओ strong field ligand आया न, delta किसका ज़ाद होगा जिसका ligand जो जबना ज़ाद है strong होगा, तो याद है आपको ammonia, pyridine, dipyridine बीज नेफस गया E NO2, Cn, Co NO2, Cn, Co NO2, Cn, सब ज़ाद किसका होगा CN का फिर NO2 और ammonia सबसे last में होगा क्या ये बात पची है आपको येस सर सान्या गया, ये बहुत बढ़िया कोशन है तो nature of ligand ligand जितना strong होगा stronger the ligand बोलो यार stronger the ligand more will be what more will be what CFSC CFSC all right now delta O की value, आप क्या सकते है दूसरा point, दूसरा point, charge on metal charge on metal charge on charge on metal katyine यार तुम khudis हो सकते हो इस बार क्या-क्या fix होगा बताओ तो कभी भी यहता नहीं होगा कि कोई शारे variable डाल दिये कई सारे variable डाल दिये फिर आप बता ही नहीं सकते कभी फिर बड़ा मुस्किल होगा पता सकते हैं पहुत सारे वरियेबल को सबको fix करके सिर्फ एक वरियेबल maximum माता एक वरियेबल चेंज करता फिर आप से पूछता है क्वेश्चन कई सारे वरियेबल नहीं कि सट कर सकता है पिर आप आंसर बताने में दिक्कत हो जागिया तो अगर जो चार्ज के geh varsa खुद तो जो आज़ो चार्ज हूं लिटेटरोंगें Z, लिएलe इस पिरानटर खांगे, जितना य्द्ल गयंड पास रहें जितना अप्रोच करें रहें क्या होगी स्प्लेटिंग बोल दो यार हां तो सी एफसी किस बात पर डिपन करेगा सी एफसी इस डिएकली पॉस्टनल टुवाट ऑक्सिडेशन नमबर यह बोल दो यार आगई इसका कोशन आप चाहें तो कह सकते हैं क्या के फॉर एफ इफ इए चीन व्ल्ट इफ एक यह दूसरा है के थे लिए लिए फी इफ फॉल सिक्स और रइट यह बता अजा रहा है दिमांग लगो तो इस फर क्या है लीगेंड से में नमर से मैं मेडल से मैं लेकीन मेडल पर चार्ज क्या आ रहा है यहां पर प्लस तूर यह पर क्याने इपके बदो प्लस थरी अब ओक्तीर नमब जिसे जादा होगा वो जादा करीब आएका उसमें प्लेटिटिंग जादा होगी किसी एफ आसी की वेलु जादा होगी बोल दो यह आया ना यह से नोट करें हाँ लेकिन यहां पर आपको मेंचन करना होगा क्या-क्या फिक्स है इस बार यह कब होता है जब क्या हो फिक्स हो बताओ भी टेली अपिक्स है लिग इंडिक्स है सिर्वाडिनेशन नंबर फिक्स है यह सारी चीजे उना सबस्ट है बनौर बनौर Kız शाल र्ले शिवत्ट और विए हुआउन ना सब्सक्राइब भाt पो ठीक है अब क्या इसरा किया कर लें फेक्टिव नूलियर चार्ज कि ए इसरा क्या है बहुत आफेक्टिव नूक्लियर चाज जड़ एक्टु कि यह कैसे वैरी करता है है और में फेक्टुव जैंने कि Z effective जैड एफेक्टिव नीक्लियर चार्ज तो खुत सुचा सकते हो कि क्या क्या से मौने वाला है ऑक्सिरेशन नमबर से होने वाला है लिगेंड से होने वाला है कोडिनेशन नमबर से होने वाला है यह सब फिक्स होने वाला है यह सब फिक्स होगा तो चेंज क्या होगा मेटल है मिटल चेंज होगा बार बार मिटल चेंज होगा ऑल्राइट ज़रा देखें हम लोग ने एक क्वशन लिया है NICL Whole4 पे 2 माइनस निकिल पलैडियम PDCl4 पे 2 माइनस और PT प्लाटिनम CL4 पे 2 माइनस चलो खोबडी लगो रखा ये दिमाग क्या है इस बार क्या भई ओक्सरेशन सुट क्या सबी क्या रखा स्टू है प्लस टू है प्लस टू है प्लस टू है इसको बोलते हैं पाइ water उसिरीज इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं फ़ इसीरिई ऑफ्स इस कौने लुक वेज़ा सिरूर आ स्केंडियूम टाइडेनियूम वैनेडियूम चलते चलते जाता है कहां तक निकिल कॉपर जिंक पर आया ना स्केंडियूम कहीं तर्था ये ट्रियम कि फिर जिर्कोनियम एन हॉफनियम सॉरी लेन्थनाइड एन एक्टिनाइड और उसके यहां पर कहता है टाइडेनियम के बाद कहता है जिर्कोनियम एन हॉफनियम चलता जाता जाता है यहां जाता है पैलेडियम यह चलता जाता था यहां जाता क्या प्लाटिनम यहां कहता है कॉपर सिल्वर गोल्ड और यहां पर क्या था पच्छे जिंग कैडमियम और मरकरी यह है आपकी यह है आपकी क्या बिटा डी ब्लॉक यह आपका डी ब्लॉक होता है इस डी ब्लॉक में जो थोड़ा सा आप अब्जर्व करें तो आपको पता होगा यहां पे सिर्फ 3D आती है यहां पर जब आते हैं तो 3D आ चुकी है एक और डी आ चुकी होती है कितने सारे लोग आने के विए से इन सभी की जो शील्डिंग होती है बहुत ही वीक होती है वाट इस डेड़ इफेक्टिव हाँ इट इस जेड़ माइनस सिग्मा हाया ना सिग्मा क्या होता है स्क्रीनिंग पावर स्क्रीनिंग पावर आपको पता होगा सिग्मा क्या आगर जो आपको स्क्रीनिंग पावर देखना हो तो सब ज्यादा S का होता है सिग्म पी सबसे कम D और सबसे कम होता है F का तो यह जो D और F की जो बहुत होती है दी और एक शीलिंग बहुत होने के विए से मेरे वाइश सिगमा की वेलू बहुत कम होगी सिगमा की वेलू कम होगी तो जादा हो जाएगी बढ़ जाएगा इसलिए आप टॉप टू बॉटम आते हैं यहां पर तो जैड एफेक्टिव क्या होता है बोलो है और यहां पर यहां पर आप क्या नाम देते हैं लेंथेनओट कंट्रेक्ष्ण लेंद अधाया कुछ इए यह देनार्ट कंट्रेक्ट्ष्ण ओल्राइट तो जैड एफेक्टिव एफेक्टिव निदेट्टिटेव बढ़ रहा है निकलिएस का चार्ज बढ़ेगा तो प्रोच करेगा स्प्लेटिंग उतनी यहाद होगी स्फसी की वैली भी उतनी जाद होगी पार आया ना सो सी एफ एस टी जो होता है कि इस डिर्टी प्रोपॉशनल तो बताओ कि ऐफ इस डिर्क्ली प्रोपोर्शनल तो बड़ो जेड इफेक्टी इफेक्टी निउक्लिएड चार्ज अरे बोल दो यार और निकिल फ्लाटिनम पेलेडियम में ज्यादा एंद बो निकलिप बीचार जादा कि इसक प्लाटिनम का जा-धम का ए sound नियेगा सब कुछ ते मैं तो फिर किसे दखेंगे एफेक्टिव निंग्लियर चार्ज से CFSA की वेड़ी देखेंगे प्लीज नोट करिए इसको अज़ा इसका आप बता सकते हैं क्या मुझे हाइब्र की बता सकते हैं क्या इसका हाइब्रिशन बता सकते हैं इन सबी चे है ईनिमन हाइब्राइश य सकց साधंन निकिल क्या क्या ओ़र निकिल यहाँ पर 3D8 4D8 इसका होगा 5D8 लेकि लिगेंड कौन सा है यहां पर यहां पर लिगेंड कौन सा है यह वाला लोगी सेट्राइटर स्प्लिटिंग और इसका इस पीटरी सेप क्या एगा टेट्राइटर अठीट्राइटर होगा नो तो नो इस स्क्वाइर प्लेण डीश्पीटू क्यों बता हो ऐसे फिल फिल फिले और रीजन यही है कि इतना ज्यादा हो जाता है इनके लिए कि यह खुद घजीड के लिए को लेके आते हैं पास में चाहिए लिगेंड को मेडल खुद घजीड के पास लाता है यहां पर पेरिंग हो जाएगी अहां नहीं है यह क्या होगा इस्पिन यह क्या होंगे लो इस्पिन तो सुझ में आ रहा है कहाने बहुत बहुत बैतरीन कॉंसेट है सारी बाते लिख लेना कुछ भी छोड़ना मत एक एक बाते लिख लीजिए ठीक है बई चलिए वे पूर्थ पॉंट फॉर्थ पॉंट की बात करते हैं हम लोग यह अनॉम्बर ओफ लिगेंट की है कि अंचेंजन नहीं किया अलग अलग लिगेंट्स नहीं लिए हैं ठीक है तो नंबर ओफ लिगेंट्स नमबर औफ लिगेंड लो या पिर आप समझती सकते हैं क्या बोलते हैं इसी को आप कोईलिएशन नमबर क्यासे कोड़िशन और बोली है कुछ कहीं कहीं ही पे लिखा हो मिल जागा ज़ुमेंट्री ऑफ दी कॉंपलेक्स के कैसे matter करेगा यानि इस पर क्या क्या फिक्स कर देगा हम मैंडल करेंगे करेंगे मेंडल पर चार्ज फिक्स करेंगे लेकिन coordination नमबर फिक्स नहीं करेंगे हाँ है ना चारी चीजे तो है चार में से एक हर बार कुछ ना कुछ बदल ही दे रहे हैं इस बर होते चीज बचे विए ऐक छीबती हुए क्या ने विच्थ नाने है कि मैंडल फिक्से Isaiah auktion लिगेंड फिक्से लिए it we all are fix kindness क्या किया शेंज क्या किया हिए है क्या क्या तो क्याक्षीं तो क्या नुम्शन नमबड को चैश्य त्धिया ढूम तो यार आस मैं ना कुछ बताने जायक है ही नहीं, यह अलडी हम आपको पढ़ा चुके हैं, आपको याद होगा, coordination number 4 and 6 में, 4 and 6 में, 4 में 2 splitting possible है, square planar और tetra-tral, और 6 में एकी splitting possible, octa-tral, तो अब तुमें, मैं मालना, बताता हूँ, तीन ही तरह की splitting है अपने पास, स्क्वार प्रेंट के डिल्टा हो सब चाहता हूँ, फिर डिल्टा, ओक्टाइड्रल, फिर डिल्टा, टेट्राइड्रल, इसमें तो कुछ सोचना है क्या बता हूँ, मेरे बाइब इसमें कुछ सोच रही नहीं है, हम question देखेंगे, उसका देखेंगे कि coordination of 4 है कि 6 है, अगर जो 4 है, तो 4 में हमें फिर से चेक करना होगा, कि क्या हो रहा है, बताओ, 4 है तो क्या है, 4 में square planer आ रहा है, जो square planer है, square planer का ज्यादा हो जाएगा किस ते, yes sir, yes sir, बहुत ही simple से है, हाँ है ना, जैसे माल लो, यहीं पे रिख दिया मैंने, एक question, जैसे माल लो, यह है, NIE, F4, पे 2 माइनस, ठीक है, और ले लिए फिर मैंने, NIE, F6, पे 2 माइनस, ठीक है, तुम खुद बताओ, खुद का दिया माँ लगा अपना, इस पर 2 माइनस नहीं करो, इस पर 4 माइनस करो, चारज अलग होगी है, ना, प्रूक्य कारज हो, प्लस तू, इस पर विचारज आएगा, प्लस तू, और से, महले इuard रिखा, इसमें क्या होग गहा सवाल है, क्या Пढheetए इट, ठीक है, कोडिनेशन नमर 6 में D8 का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है यहां भी लिगेंट WFL है तो इसका शेप क्या आएगा बताओ जल्दी से टेटराइटर इसका शेप क्या आएगा बेटा ओक्टाइटर अब बताओ कॉंडॉमिनेट करेंगा डिल्टा हो किसका दाता है तो डिल्टा हो किसका दाता होगा ठाइटर नमर 6 का यही कोशन में चेंज कर देता हूँ यही कोशन में इसे देता हूँ यहीं कोशन ही नहीं है बस मैंने C.n कर दिया और 2- और इस बार मैंने कर दिया क्या और 4- फिर फोर माइनस अब इसको करो अब इसको करो चलो अब दिवालो क्या मेडल से में लिगेंड से में मेडल पर चार्ज देखो प्लस टू एंद प्लस टू ऑक्सिरेशन स्टेट सेम है दो ओनली डिफेरेंस इस वाट देर कोडिनेशन नमबर अब हमें समझना होगा कि इसका हईब्रेशन क्या रहा है तो यह देखो यह है यह भी है डिएट लेकिन इस बार लीगेंड जाय है वो कौन से एंड ऐसे फिल इस बार लीगेंड कैंड था strong field ligand strong field ligand causes pairing और इस वीरेशन की ज़ागा ds p2 shape क्या होगा square planar इस case में क्या होगा no doubt अब भदो, किस की spline लिएदा होती है square planar square planar तो delta square planar answer किस क्या ज़ादा हो जागा कौन डॉमिनेट करेगा इस बार कौन डॉमिनेट करें गाइज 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 तो आपको काईदे से ध्यान रखने हैं ना नोट करो बहुत काईदे कोश्चन है थोड़ा सा भी दो दर हुआ सब कुछ गड़ बड़ हो जाएगा फिर और एक लास्ट फेक्टर जिसको हम लोग बोलते हैं चिलेशन आपको पता ही होगा चिलेशन क्या होता है फिफ्ट फेक्टर जो इसको एफेक्ट करता है पॉल्ट चिलेशन तो चिलेशन कैसे सी एफेक्ट करेगा क्रिस्टल फील्ट स्प्लिटिंग एनरजी को एक दो कॉस्चन से करते हैं इसको देखो जैसे मान लोग एक क्वेश्चन है इस तरह से और इस पर क्या है प्लस टू चार्ज और इसकी रेक्शन मैंने करा दी इन से थ्री टाइमस इन से तो बताओ क्या बनेगा हाँ इन कैसा एक लिगेंड है बताओ इन इसकी वेश्चन है इसकी वेश्चन है इसको बोला था यह क्या इन इताइलीन डायमीन क्या है बताओ यह इस लेटिंग लिगेंड है बाइडेंटेट अगर जो इस मुझे इन को अड़ाना यहां से तो कितने इन डालने वंगे इसके अंदर कितने से काम चल जाएगा तीन से तो क्या बनेगा यहां से बताओ एन इन का ओल ही और तू पॉजिटिव और यहां से बाहर छे के छे इस टू निकल जाएंगे ठीक है इसके इस्ट्रक्शर के वाज मैं बात करूं तेरा ध्यान से लिगना यह होगा है एस टू एस टू एस टू एस टू इस तू है इस तरह से यह क्या करेंगे सभी कोडिनेट बॉन से इसको अपना एलेट्रॉन फर्निश करेंगे कोडिनेशन नमबर 6 है यह ऐसा हो लेकिन अगर जो मैं इसका यहां से एक डुनेट कर रहोगा यहांसे कर रहोगा एक इदर से तो यह एंज होगा ना ऐसे डूनेट कर रहा होगा इधर से और इधर से कुछ इस तरह से बाइडिंटेट तो यहां वह रिंग का फॉर्मेशन हो रहा है यहां पर चिलेशन और आपको यह बात पता है पहले से ही की कि इना और येनिक कंपाउंड में अगर जो क्या होगा है रिंग फॉर्मेशन हो जाए है ड्यू टू से सिमेटरी अधिक टेंट्ट टोर्ट सब्सक्राइब यहां पर द्यांस देखो यहां पर चिलेशन हो रहा है वैसे हाला की काईदे की कई सारी बाते हैं जो आप यहां पे फुछ इसे ही बोल सकते हो कि सार यहां पे water था water एक WFL है और EN एक SFL है तो ऐसे ही मैं बोल सकता हूँ कि इस वाले complex का इस वाले complex से delta हो क्या होगा जादा होगा आया ना बोल दैया ऐसे ही जादा होगा पहली बात दूसरी बात एक सवाल यह उठता है कि सारी यह reaction होगी भी या नहीं होगी तो इसके लिए दो support है एक support तो आप इसको यहीं से समझ सकते हो कि हाँ वही यह weak field ligand है और weak field ligand को कौन replace कर रहा है एक strong field ligand replace कर रहा है तो definitely possible है यह possible है दूसरा अब thermodynamics के support से भी इस बात को समझ सकते है thermodynamics भी इस बात को explaining कर सकता है कैसे thermodynamics stability चेक कर लो इस reaction की तो द्याँ से लगे तो यहाँ पे कितने molecules है तीन यहाँ पे एक यहाँ पे चाथ और यहाँ पे कितने बन रहे हैं चेह यहाँ पे और एक यह साथ तो number of particles जो मिल रहे है बाद में वह ज्यादा मिल रहे है number of particles ज्यादा मिलेंगे तो क्या होगा entropy क्या हो जागी system की बढ़ जाएगी और entropy बढ़ जाएगी तो what is delta G delta H minus T delta S entropy positive का मतलब यह value negative negative का मतलब delta G और ज्यादा negative हो जाएगा delta G जीतना negative होगा process becomes spontaneous, feasible तो सर को पूरी बात बता है तुमनों साले कुछ नहीं बोड़ रहे हैं तभी से सर बता रहे हैं कि feasible होगी process चाय पीपी के वो भी जब क्या second law of thermonais physics में है भी नहीं entropy वाला अरी बात पढ़ा है तब से 2004 में तीन चार में पढ़ा होगा यह आगे चोबिस आने वाला है कि दो साल बाद है अब है अब है कैसे इस्टेविड होगा इरिक्षन होगी feasible यह तो दो सपोर्ट है यहां पर एक सपोर्ट तो क्या है अब यह आप डब्ली एफल को सफल तो रिप्लेस करी देगा इस्टेविल्टी इस कॉंप्लेक्स ज्यादा होगी तो जरूरी यह रिएक्षन होगी और दूसरा सपोर्ट क्या है थर्मोनाइमिक्स का सपोर्ट कि एंट्रॉपी बढ़ रही है तो गिस फ्री एनरजी क्या हो और इस कॉंप्लेक्स में स्टेबिल्टी की बात करेंगे सी एफसी की बात करेंगे किसकी ज्यादा होगी बता और एक बार एक बार है एन आई कि इन कि ओल त्री पे टू पॉसेटिव कि कि यह हो जाएगा बटाओ लेकिन यह तो मतलब इस पेट्रो केमिकल सीरीस से यांसर इसकाद दे सकते हैं ऐसा कोई इत्में चक्कर रही है है चकर तब फुसेगा जब कि स्ट्रॉंग फिल्डिगेंड को डॉमिनेट करदेगा कौन स्ट्रॉंग फिल्डिगेंड को डॉमिनेट करदेगा चिलेशन तब जाके कुछ नहीं चीज़ आएगी देखनागा तो यह कॉम्प्लेक्स में यह बात तो बट झाजा अगर एसा आजायी यहीं पे मैंने कॉम्प्लेक्स च्जानज कर दिया अब मैंने कॉष्शन लिया यह कर मैं और को यह यह कॉश्शन लिया यह अपने पास कव थया, कि कि ओ एन ओल्ट्राइज पर आप ले लिए थ्री पॉजटिव ऑफ सरेशन स्टेट चेक करो जाना दोनों किसी मारी गया इस पर क्या है प्लस थ्री और इस पर भी प्लस थ्री यह आ रहे है को बोल्ट प्लस थ्री इस कॉबल्ट प्लस थ्री का यार बताओ डी सेवन डी सेवन तब होता जब प्लस थ्री क्या होता प्लस थ्री होता चार्ज लेकिन एक निकल गया एक निकलने से क्या होगा डी सिक्स हो जाएगा है यह ना और ध्यान से देखो तो यहाँ पर एन दोनों ही ऐसे फैल है स्ट्रांग फिल्ट लिगेड आपको इस पेट्रोकेमिकल सीरी जाथ है क्या होता है अमोनिया पिरिडीन डाइपिरिडीन बीच में आ गया था क्या इन फिर क्या था एन और टू सी एन सी यो यह था अब अगा जो काहले से देखें तो एन टू जो है यहाँ है और एन जो है वह यहाँ है कि घंग से तो कौन डॉमिनेट करना चाहिए स्पेक्ट्र केमिकल सीरीज के बेसिस पर किसका एनर्जी जाता होना चाहिए डिल्टा हो किसकी आदा होनी चाहिए के इनाटू में क्यों कि सीपल है लेकिन नेशारी यहाँ पे देखा ऐसा है कि स्प्लिटिंग जो है वह आरोटी की वैसे जादा तो आ रही है लेकिन जैसे ही चिलेशन हुआ चिलेशन की वैसे सिस्टम की स्टेबल्टी बढ़ जा रही है वह हुँदा और यह ज़्यादा अगर जो एनो टू पर डॉमिनित करेगा तो डाइपरीडीन पर तो और ना इस से वीक फिल्ट गेंट कर जा रहा है तो डाइपरीडीन गेंडिगों डॉमिनेट करेगा जो । यह सर्ड यह बड़ा ही काईदे का से लेकिन किसी की हिमत नहीं होती है कि सी ओ और CN- को कोई dominant करे no chillating ligand can dominate cyanide and carbon monoxide इस बात को note करके लिख लो कोई भी chillating ligand ऐसा नहीं होगा जो किसको dominant करते CN और किसको करते बोलो CEO को यह बहुत काईदे का point है अब इसमें बहुत सवाल आते है कौन किसको कर पाएगा किसको कौन नहीं कर पाएगा ठीक है matter बहुत होता है यहां पर जो question मैं करा रहा हूं वो question बहुत important है यह question तो एक्दम ध्यान में रखना ही रखना chillation dominates ठीके बच्चे now अगर आप बात करें यहां पर एक और complexness है CO काई CO NH3 इस बार ले लिया मैंने whole 6 पर 3 positive और यहां पर ले लिया मैंने CO C2O4 oxalate यह नहीं याद है आपको oxalate whole 3 पर 3 positive करोगे तब जाके 3 negative करता हाँ अभी भी oxalation state निकालो यहां पर आरा प्लस 3 यहां पर भी आरा प्लस 3 यह अमोनिया इस है strong field ligand अमोनिया यहां है oxalate यहां पर कहीं तब पीछे इसके बाद था water OH- मिनस फिर था C2O4 पर दो माइन ऑग्जिलेट आयन हाँ है ना फिर था अग्जिलेट आयन तो कायदे सो देखोगे तो ऑग्जिलेट आयन तो weak field ligand है और अमोनिया की strong field ligand है बट यू टू चिलेशन यह डॉमिनेट कर जाएगे अगें चिलेशन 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 डॉमिनेट करता है लेकिन मैं आपको उता हूँ अमोनिया तक ही डॉमिनेट कर पाएगा यह अमोनिया की आगे डॉमिनेट नहीं कर पाता है माल लो C2O4 है और एक बार EN है माल लो यह question आ गया सी ओ इन का होल थ्रैस और पे थ्री पॉजिटिव और सी ओ ऑग्जिलेटो ओ एक्स होल थ्रैस त्री माइनस यह तो बहुत ही सिंपल कोश्चन है तो इसमें पूछ रही नहीं है बाई दोनों ही क्या है चिलेटिंग लिगेंड है इस पे प्लस त्री इस पे भी प्लस त्री इसका अंसर बहुत ही सिंपल है जो जो स्ट्रॉंग लिगेंड हो एसे फल कोई इस बार इन यहां और दोनों चिलेटिंग लिगेंड में तो कोई दिक्कत नहीं है दो चिलेटिंग लिगेंड का आंसर तो बड़े आसानी से हासर के आप कमेंट कर सकते हैं हसी मजाक की बात ह यह तो दिक्कत कहा है जब एक चिलेटिंग और एक नॉन चिलेटिंग हो और उसमें भी चिलेटिंग वाल चिलेटिंग वाला वीक फील्ड लिगेंड हो और फिर डॉमिनेट कर जाए वह कौश्चन काईदेका होता और एक्दम धिमाग खराब कर देता वाई यह बहुत जो आपने पढ़ा था वह काम आगे आपके तरो किसी एफेक्ट को क्या बोलते हैं मैक्रोशाइक्लीक एफेक्ट क्या बोलो मैक्रो साइकलिक एफेक्ट एक क्वेशन के और करा दें जैसे ये देखो जैसे मालो आइरन है और यहां पर EDTA ले लिया EDTA पर दोगा आपको 4 माइनस होता है इस पर मैं 2 माइनस कर दे रहा हूँ जिस्ते कि इस पर प्लस 2 आ जाए और एक बार ले लिया मैंने ED का होल ले लिया और इस भार 2 पॉ motive कर दिया क्योंकि EM तो क्या होता है? neutral होता है ठीक है? प्लस 2 अपना दिमाग क्या कह रहा है? अपना दिमाग कह रहा है सर ये तो दोनोंई चीले. दोनोंई चीले. कि और वह एंग कि इडिए डवलोएफ लो चार आक्सीजन हो रहते हैं तो और यह उसमें भी पीछे तो सर डेफिनेटली वह वहांसर होगा वहाद प्यारे बच्चे आंसर वोने यह की इसका रीजन के इसका रीजन यह है कि यह चिलेशन में सिर्फ तीन रिंग बनाएगा इन तौर कि देखो यहां है सिर्फ तीन रिंग बनी आप एक दो तीन लेकिन इडित है hexadentate hexadentate denticity coordination number six coordination number six यहाँ पे भी है जब इन दोनों को आप solve करेंगे न तो यहाँ पर जब number of ring calculate करेंगे तो number of ring इस case में बहुत जादा आजाएगा आपको बहुत पता होगी number of ring निकलवाया था मैंने आपको 5 इतनी आई थी तो चिलेशन डॉमनेट कर जाता है यहां पर क्या होती है थ्री चिलेटिंग लिए तो जितने अच्छे क्वस्टन है मैं आप से करा दे रहा हूं क्लास नहीं इसको क्या बोलो इसको क्या बोलो इसको क्या है ब्लड का कणर कैसा है वोड़ो रेड रेड क्लोरोफिल की वैसे क्या है अब बहुत स्टेबल कॉम्पलेक्स होने की वैसे क्या होता है बहुत स्टेबल कॉम्पलेक्स होने की वैसे क्या होता है बहुत स्टेबल कॉम्पलेक्स होने की वैसे क्या होता है बहुत स्टेबल कॉम्पलेक्स होने की वैसे क्या होता के वैसे यह किसी से रेक नहीं करते हैं बने रहते होने कि वहाइन बहुत जदा यह लेकिन थोड़ा सायात करो मैंने आपको कितनी बढ़िया बात बताई अभी कि चाहिए कोई सा भी लिगेंड हो इन दोनों को कोई नहीं डॉमिनेट कर सकता है ना इन दोनों को कोई नहीं नहीं तो एक बहुत काइदे की बात है सुनना ज्यान से अगर जो आपने कार्बन डाय आप आप करते हैं तो जाता है बलड में बलड में वह क्या बनाता है आईरन के साथ क्या बनाता एक और फिर वह उसके थुरू और पूरे बोडी में ट्रैवल करता है एक पूरी इस ड्रामा तो पता ही होगा oxy compounds बनाके oxyan move करता है अब जैसे आपने CO लिया CO एक strong field ligand है strongest field ligand है बहुत जबड़दस अब ये क्या करता है ये hemoglovine में जाके क्या करेगा वहाँ से ligand को अड़ा के खुदा जायता है और ये इतना strong bond मनाता है कि ये वहाँ से detach नहीं होता है और detach नहीं होगा तो क्या होगा बदा detach नहीं होगा तो आपके body को जो भी oxygen लेके travel कर रहा था जो भी oxygen दे रहा था पूरी body को अब वो पूरी body को क्या मिल रही है CO और सारे freeze हो चुके हैं complexes सारे CO के ताथ बन चुके हैं जो कि most stable complex है अब वो उसको अगर आपने CO as a legend use कर लिया तो आईवा समझ में आपको आदोगा खुद तो bonding करता है तब पलट के बैक बांड निंग कराता था हो मो में अपने कि यह सब आदा है कुछ तो सी यह carbon monoxide बहुत खतरना किसी लिए कहा जाता है कि कि incomplete अगर जो oxidation हुआ complete oxidation नहीं हुआ कारवन का complete oxidation मतब co2 बन जाना incomplete oxidation का मतब क्या होता है सी यो बन सी यो बनना तो कहीं ऐसी incomplete बर्नी हो रही है क्योंकि सी ओ इन्हेल कर लेंगे तो बड़ी दिक्कत हुआ है आज वा समझ में चलिए फिलाल के लिए यहीं तक रखते हैं हम लोग आज ठीक है नेक्स क्लास में हम लोग कल जो है कल हम लोग सुरू करेंगे इसके आगे और अभी खतम नहीं हुआ है अभी अच्छे अच्छे क्वेशन की प्रेटिस करेंगे और समझेंगे कि कैसे सी अफटी ने कलर को एक्स्प्लेइन किया तक क्योंकि अभी कलर बचा हुआ है ना कलर आफ कॉम्पलेक्स कमभां मेंक्शूर करें कि जितना मैंने अभी तक पढ़ा दिया प्लीज उसको खूब अच्छे से रिवाइस करिए खूब अच्छे से बैट के नोट्स को ही रिवाइस करिए नोट्स की को सॉल्फ करने कोस्ट करिए आपको अपने आप कॉंफिदेंस आज आगा आपका साइन में लाएंगे तो चलिए आज कर इतना है थैंक्यू सब्सक्राइब का थांक्यू